भगवान विष्णु के आठवें अवतार, भगवान कृष्ण, हिंदू धर्म में पूजे जाने वाले सबसे लोकप्रिय देवताओं में से एक हैं। भगवान कृष्ण से जुड़े कुछ रोचक तथ्यों के बारे में अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहे। एक, सर्वोच्च ईश्वर। भगवान कृष्ण, भगवान विष्णु के आठवें अवतार हैं। उन्हें अपने आप में सर्वोच्च भगवान माना जाता है। वह महाभारत, भगवतम पुराण और भागवत गीता जैसे प्राचीन महाकाव्य पांडुलिपियों का केंद्रीय चरित्र बनाता है। दो, भगवान कृष्ण के विभिन्न भाषाओं और क्षेत्रों में लगभग 108 नाम हैं। तीन, वह मरने के लिए अभिशप्त था। गांधारी ने कृष्ण को श्राप दिया। जब कुरुक्षेत्र के युद्ध में गांधारी के सैकड़ों पुत्रों की मृत्यु हो गई तो कृष्ण ने दुर्योधन की मृत्यु के लिए अपनी संवेदना व्यक्त की। गांधारी ने उसे ऐसा करने के लिए जिम्मेदार ठहराया और किसी भी बिंदु पर युद्ध को रोकने का प्रयास नहीं किया। गुस्से में उसने अगले 36 वर्षों में अपने यदुवंश के साथ मरने के लिए उसे शाप दिया। चार, पांडवों के साथ कृष्ण का संबंध। कृष्ण के पिता वासुदेव पांडव की माता कुंती के भाई थे, इसलिए कृष्ण पांडवों के चचेरे भाई थे। पाँच, भगवान कृष्ण की 16,108 पत्नियां थीं। भगवान कृष्ण ने एक बार दानव नरकासुर से 16,108 महिलाओं की रक्षा की। हालांकि जब से उनके परिवारों ने उन्हें स्वीकार करने से इनकार कर दिया, महिलाओं ने भगवान कृष्ण की ओर रुख किया, जिन्होंने अपने सम्मान की रक्षा के लिए उनमें से प्रत्येक से शादी की। हालांकि प्राचीन पांडुलिपियों में अष्टभैरव, आठ दुल्हनों का उल्लेख कृष्ण की मुख्य पत्नियों के रूप में किया गया है। वे रुक्मिणी, सत्यभामा, जाम्बवती, कालिंदी, मित्रविंदा, नाग्नजीति, भद्रा और लक्ष्मण थे। छह, भगवान कृष्ण की मृत्यु। एक बार ऋषि दुर्वासा ने कृष्ण से पूरे शरीर पर खीर लगाने के लिए कहा। कृष्ण ने बाध्य किया, हालांकि उन्होंने इसे दुर्वासा के पैरों पर नहीं लगाया क्योंकि यह खीर का अनादर करता था। क्रोध में दुर्वासा ने कृष्ण को श्राप दिया कि उनके पैर उनकी मृत्यु लाएंगे। एक दिन जब कृष्ण सो रहे थे, जारा नाम के एक शिकारी ने उन्हें हिरण समझ लिया और एक तीर मारा, जिससे उनके पैर में चोट आई और अंततः कृष्ण की मृत्यु हो गई। सात, कृष्णा के अस्सी पुत्र थे। पौराणिक कथाओं के अनुसार उनकी सभी आठ पत्नियां उन्हें प्रत्येक में दस पुत्र देती हैं, जिससे उन्हें अस्सी पुत्रों का पिता बनाया जाता है। आठ, दो जन्मों में एक आंख के लिए आंख। राम और कृष्ण दोनों भगवान विष्णु के अवतार थे। एक अवतार में राम ने बाली को मार डाला और उन्होंने बाली की विधवा तारा को आश्वासन दिया कि बाली उनके अगले जन्म में बदला लेने में सक्षम होगा। अपने अगले जन्म में बाली का जन्म जरा के रूप में हुआ था और वे व्यक्ति था जिसने कृष्ण को मारकर हिरण का शिकार किया था। नौ, रासलीला के दौरान कृष्ण ने गोपियों के साथ नृत्य किया और यह ऐसा था कि प्रत्येक गोपियों ने सोचा कि वह कृष्ण के साथ अकेले नृत्य कर रही है। दस, कृष्ण का पसंदीदा हथियार सुदर्शन चक्र था।